Hello friends, welcome to my YouTube channel sharing Gyan. आज मैं आपको बताऊंगा कि reasoning के इम्पोर्टेंट कितना ज़्यादा है रेलवे के एग्ज़ाम्स में। अगर आपको लोको पायलट बनना है या कोई भी रेलवे का एग्ज़ाम है, आपको reasoning पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा गलतियां भी इसी में होती हैं। आज हम बारीकी से इसके बारे में जानेंगे। और सबसे पहले अगर मैं बात करूँ तो मैं यहाँ टॉपिक गिनाने आपको नहीं आया हूँ, जैसा कि मैंने लिख दिया है यहाँ पे कि 16 टॉपिक्स हैं आपके असिस्टेंट लोको पायलट में, जिसमें से आप टॉपिक्स देख सकते हैं यहाँ पे लिखे हुए हैं। जिन टॉपिक्स को मैं बताने जा रहा हूँ उन टॉपिक्स को आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि ये हर एग्ज़ाम्स में पूछे जा रहे हैं। इससे क्वेश्चन ALP ही नहीं, JE, GROUPD, आपका NTPC, सब में इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन देखे जा रहे हैं। तो सबसे पहले टॉपिक्स नोट कीजिए। 7 नंबर जो दिया हुआ है सिलॉक्स, सिलॉक्स का प्रैक्टिस आपको बहुत ज़्यादा करना है, क्योंकि इससे हर बार क्वेश्चन बनते हैं और इसमें गलतियां भी बहुत सारी होती हैं। अगर आप प्रैक्टिस ज़्यादा करेंगे, आपको हर लेवल क्वेश्चन करने जहाँ से आपको क्वेश्चन मिले। मैं बता दूं आपको, क्योंकि आजकल जो रेलवे का पैटर्न है वो बैंकिंग प्लस एसएससी दोनों लेवल मिक्स है, तो आपको थोड़ा-थोड़ा आइडिया सबका होना चाहिए। अगर अच्छा आइडिया हो जाएगा तो बहुत आपके लिए बेनिफिशियल है, लेकिन अगर आप थोड़ा भी कर लेंगे, बेसिक समझ लेंगे, तो आपका इजीली रेलवे क्वेश्चन कर लेंगे। इसके बाद मैं बात करता हूँ सीधे 10 नंबर पर DI, डाटा इंटरप्रिटेशन और डेटा सफिशिएंसी। ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये कॉमन एप्टीट्यूड का टॉपिक होता है। ओके, तो इससे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनने की संभावना है और इसको अच्छे से आपको करना पड़ेगा। इसके बाद मैं बात करूँ 11वें नंबर पर, कंक्लूज़न और डिसीजन मेकिंग, निष्कर्ष और आपका निर्णय लेना। तो ये ध्यान रखिए कि ज़्यादातर क्वेश्चन आपके एनालिटिकल टाइप के ज़्यादा क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि railway ALP में आपका ये चेक किया जाता है कि आप अगर इस प्रॉब्लम में फंसे हैं तो क्या डिसीज़न लेंगे, इसलिए ये टॉपिक बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसके बाद अगला बात करूं तो आपका 13वां नंबर एनालिटिकल reasoning ही दे दिया है। एनालिटिकल reasoning मतलब होता है जिसमें आपको फिगर काउंट करना है। जैसे कि आपको पता होगा क्वेश्चन आते हैं ना, ट्राइंगल कितने हैं इसमें, इसमें कितने स्क्वायर हैं, तो ये आपका एनालिटिकल reasoning है, इससे क्वेश्चन आपका बनेगा ही बनेगा। ओके, इसके बाद याद करो 16वां नंबर स्टेटमेंट एंड आर्ग्यूमेंट। ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है टॉपिक, क्योंकि इन टॉपिक से क्वेश्चन ज़रूर आएंगे और 3 से 4 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। आप मेरी बात लिख के ले लो, इन टॉपिक से एग्ज़ाम में ज़रूर क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आप इन क्वेश्चनों को ज़रूर गलत करके आओ, ये भी लिख के ले लो। क्योंकि क्या होता है, जब आप एग्ज़ाम में बैठते हो तो आपको लगता है कि आप सही मार्क कर रहे हो, लेकिन आपसे क्या रेलवे जानना चाह रहा है वो आप नहीं सोचते हो, इसलिए इन ज-, क्वेश्चनों की ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस आप करते चलें। और बाकी टॉपिक्स क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, ऐसा मैं बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ, बाकी टॉपिक्स भी इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन वो आप इजीली कर सकते हैं और उसमें जल-, ज़्यादा गलतियाँ होने नहीं होती हैं। इस जो टॉपिक्स मैंने बताए हैं वो आपकी गलतियाँ बहुत ज़्यादा कराएंगी, इसलिए आपको सतर्क होने की ज़रूरत है और प्रैक्टिस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपकी मदद मैं कैसे कर सकता हूँ? सबसे पहले आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कीजिए और लोगों के साथ शेयर कीजिए।
और मैं अपना एक टेलीग्राम ग्रुप बना दिया हूँ जहाँ पे आपको पूरे मैं नोट्स देता जाऊँगा और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की आपको पूरी पीडीएफ प्रोवाइड करता चलूँगा। टेलीग्राम का लिंक मैंने नीचे दे दिया डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से जाके ज़रूर टेलीग्राम को ज्वाइन करें। धन्यवाद।